आ, वो जानकारी रखते हैं। आपके परिचय भी दे दें।
जी सर, मैं डॉक्टर आशीष शुक्ला और मैं जबलपुर मध्य प्रदेश से हूँ।
जी। जी।
मैं यहाँ एक मेरा एक हॉस्पिटल है, हॉस्पिटल कम पॉलीक्लिनिक है, उसमें डायग्नोस्टिक सेंटर, सोनोग्राफी, एक्सरे,
जी जी
और पंचकर्मा सेंटर।
जी जी, पंचकर्म करना है, राइट।
तो हम, मैं और मेरी वाइफ दोनों डॉक्टर हैं, दोनों जनरल प्रैक्टिस भी करते हैं, पंचकर्मा सेंटर भी चलाते हैं।
जी। जी, पंचकर्म की क्लास भी करते हैं, राइट, वंडरफुल। और अ, जी, अब आपको क्या इंटरेस्ट है मैग्नेटिज्म, मेस्मेरिज्म या हिप्नोसिस की तरफ, वो भी थोड़ा सा मैं जानना चाहूँगा।
एक्चुअली क्या सर, बहुत सारे मरीज हमारे यहाँ ऐसे आते हैं जो शारीरिक तौर पे भी मानसिक तौर पे विकलांग होते हैं।
जी।
विकलांग मतलब मेंटल डिसऑर्डर होता है, स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन, आईबीएस तो जानते होंगे आप, कॉन्स्टिपेशन वगैरह, over thinking,
जी। जी जी। हाँ हाँ, inflammatory bowel syndrome, IBS का।
हाँ,
हम्म हम्म, जी।
आईबीएस के पेशेंट, ये पैरालिसिस के पेशेंट जो रिकवर हो चुके हैं लेकिन मन में नहीं है कि चल सकते।
हाँ हाँ हाँ, वही तो स- शरीर तो आयुर्वेद से कर सकते हैं, लेकिन उनका मस्तिष्क से भी ठीक करना चाहिए, है ना?
हाँ, मस्तिष्क से।
हाँ हाँ।
तो कई पेशेंट ऐसे हैं जिनको फियर फोबिया ऐसा है, उनको एक्चुअली में मॉडर्न में तो उनको हिप्नोटाइज नहीं कर सकते, तो मोमेटासोन और मेलाटोनिन वगैरह की टैबलेट और स्लीपिंग पिल्स वगैरह देके उनको कंट्रोल करते हैं।
राइट। राइट।
ये डिपेंडेंसी कम हो और पेशेंट नेचुरल तरीके से ठीक हो, ये उद्देश्य को लेके
हाँ हाँ,
पहला तो यही उद्देश्य है।
जी, ठीक है, thank you very मच।
और दूसरा सर, दूसरा सर आपको मैंने बताया था कि मैं साधक भी हूँ, तो अपना खुद खुद
जी। जी जी, साधना भी करते हैं, आध्यात्मिक भी हैं, आ, मेडिकल डॉक्टर भी हैं, है ना?
खुद का भी आध्यात्मिक उत्थान चाहता हूँ कि सेल्फ हिप्नोसिस करके अपने खुद के को बैलेंस कर सके, ज़्यादा से ज़्यादा कंसंट्रेट कर सके साथ, तो वो सिस्टम स्तर जो होता है उसको पाए हम, बहुत ज़रूरी है।
हम्म राइट। अच्छी बात है। जी। हम्म, बहुत बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी बहुत है। ठीक है, thank you very much. हमारे क्या नाम है, आशीष नहीं, सॉरी, अभिषेक जी, आपका भी परिचय मैं चाहूँगा।
जी।
और इससे आपका मुख्य उद्देश्य क्या है, कहाँ के रहने वाले हैं, क्या काम करते हैं, थोड़ा सा मैं उसकी जानकारी चाहूँगा।
नमस्कार सर। मैं झारखंड के रांची से रहने वाला हूँ।
जी।
मैं सोलर और बै- बैटरी का
जी।
डीलर हूँ टाटा पावर सोलर का।
जी जी।
और मेरा उद्देश्य है कि बिजनेस में अपने को ये सब अ, बहुत तरीके का
जी जी जी।
प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, जिससे जो है कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है।
जी जी जी। जी।
तो अपना अपना भी उत्थान करना है कुछ ये सब सीख के, प्लस क्या है कि कुछ समाज सेवा का भी उद्देश्य है।
राइट, अच्छी बात है। समाज सेवा के उद्देश्य से आपके जीवन का भी उद्धार है, है ना?
पहले अपने पहले पहले अपना बिजनेस को, अपने आप को, अपने घर परिवार को सुरक्षित करके आगे बढ़ाना उद्देश्य है।
जी। जी जी जी।
उसके बाद जहाँ तक लोगों के काम आ सकूं, उस उसमें जो है मैं सब गांव समाज देश का हेल्प करने के लिए तैयार,
जी। जी जी, अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है।
जिस तरीके से भी हो।
तो ऐसा होना भी चाहिए, है ना? आ, लोगों का हेल्प भी करें और दूसरों को सेवा करने के बाद ही तो वो अपने आप ही अपना भी भला होता जाएगा, है ना?
जी जी जी।
और यही हुई है तो दूसरों को सेवा करना भी बहुत अम, मोक्ष के मार्ग प्रशस्त करता है, है ना?
ये तो ये तो अपना नेचर में करीब करीब पिछले चालीस साल का अनुभव तो है हमारे साथ इस चीज का।
जी। हम्म हम्म। जी जी, अच्छी बात है। आ, ठीक है, अब हम आगे बढ़ेंगे। हम यहाँ पर आ, थोड़ा सा आपको आ, जो भी आ, जो उद्देश्य हैं उसके हिसाब से मैं क्लास लेने की कोशिश करूंगा। अब ये फर्स्ट पार्ट में जो होगा उसमें आपको सिर्फ आ, वो मैग्नेटिक मेस्मेरिज्म होगा, ठीक है?
जी। जी जी।
मेस्मेरिज्म होगा, मेस्मेरिज्म के बाद में ही मैग्नेटिज्म हो जाए वो मैं करूंगा। मेस्मेरिज्म का मतलब आ, थोड़ा सा आपको साइंटिफिक वे से मैं समझाऊंगा, नंबर वन।
हम्म। जी।
और आ, हमारे प्राचीन हिसाब से गुरु शिष्य परंपरा के हिसाब से भी मैं आपको समझाऊंगा यहाँ पर कैसे होता है, उस शिष्य का लक्षण क्या है, आत्मा के प्रकार क्या है, थोड़ा सा आपका स्पिरिचुअल नॉलेज हो जाए, है ना?
हम्म।
स्पिरिचुअल नॉलेज हो जाए तो वो अच्छी बात है। अब आज मैं फर्स्ट दिन है, मैं थोड़ा सा छोटा ही क्लास लूंगा आज, है ना?
हम्म। हम्म हम्म हम्म, जी।
आ, तो फिर हम हाँ वो क्लास का वो लेंथ लंबा हम बनाते जाएंगे। तो आपको क्या करना होगा, एक एक मिरर होना चाहिए आपके पास में, ठीक है?
जी। हम्म हम्म हम्म
मिरर होना चाहिए और वो मिरर जो है अम, आपको आपका मिरर होना चाहिए। वो मिरर अपने दीवार पर लगा दें, है ना? आज नहीं, कल, कल के लिए।
हम्म हम्म हम्म,
आ, तो मिरर कल या परसों के लिए। आ, वो मिरर में भी थोड़ा सा वो, आ, कर मैं कराऊंगा और उसमें दो पार्ट में मैं ट्रेनिंग दूंगा।
ठीक है।
एक है मैग्नेटिज्म, सॉरी मेस्मेरिज्म। मेस्मेरिज्म क्या है, अपने ही शरीर का जो एनर्जी है उसको बूस्ट कर देना है, आंख आंख में लाना है, है ना? आंख को इतना पावरफुल बनाना है ताकि वो प्रोजेक्ट कर सके, हमारे खुद का एनर्जी दूसरों को ट्रांस में ले जा सकता है उसके जरिए, है ना।
हम्म। जी। जी।
इसलिए हम अपने ही भीतर का जो ऊर्जा है उसको बूस्ट करेंगे, उसको एक्टिवेट करेंगे, है ना।
हम्म।
और इसके फायदे क्या है कि आप, आपका जो व्यक्तित्व भी आकर्षक बनेगा, आपका इन्फ्लुएंस भी बहुत लोगों के ऊपर ज्यादा हो जाएगा पहले से।
जी। हम्म।
हाँ, और इससे क्या होगा, आपकी जो प्रभावकारिता है ना, जो आप, आपका जो है प्रभुत्व बोलूं ना ऐसा, जैसे किसी के ऊपर हावी होना है ना, उसकी जो मात्राएं हैं वो बढ़ जाती है, बहुत काफी बढ़ जाता है।
हम्म।
आप नॉलेज है, आपकी जो मेडिकल डिग्री है और ये आपकी जो आयुर्वेद में जो करते हैं वो आप करिए, वो तो अलग साइंस है, है ना।
पराक्रम बढ़ जाता है।
वो शरीर को देखने का है, है ना।
हम्म।
कफ पित्त बात का बैलेंस करना है, है ना।
हम्म।
आयुर्वेद का तो कफ पित्त बात में ही तो उसमें बेस्ट है, है ना।
हम्म। हम्म।
वो तीनों चीज है, उसको बैलेंस कैसे किया जा सकता है, है ना, किस प्रकार से वो बिगड़ जाता है कैसे। लेकिन मैं मानता हूँ हर आदमी का जीवन आयुर्वेदिक होना चाहिए, आयुर्वेदिक लाइफ स्टाइल जीना चाहिए लोगों का, है ना। मैं तो कभी भी जैसा कि वो एलोपैथिक ट्रीटमेंट का तो मैं वो जिक्र करूंगा ही नहीं, लेकिन वो आयुर्वेद में अभी क्या है ना, जैसे कि जो भी कंपनियां जो बनाते हैं मेडिसिन, उसमें मुझे लगता है टेन से लेकर तो ट्वेंटी फाइव थर्टी परसेंट ही उसका जो कंटेंट है वो वही डाल देते हैं, और दूसरा तो सब कमर्शियल कमर्शलाइज कर दिया गया, जिसकी वजह से आयुर्वेद का हाँ वो बदनाम भी हुआ।
सही है।
और वो जिस हिसाब से जो काम करना चाहिए तो वो काम नहीं होता है, है ना।
जी। जी।
आयुर्वेदिक आयुर्वेदिक मेडिसिन, क्योंकि आप तो मेडिकल डॉक्टर है ना हमारे शुक्ला जी,
जी।
है ना। तो आ, जिस हिसाब से आयुर्वेद आयुर्वेदिक मेडिसिन से काम होना चाहिए उस हिसाब से नहीं होता है, है ना। और रीजन क्या है, आप आ, आप ज्यादा जानते हैं, आप बेहतर जानते हैं मुझसे, है ना।
बिल्कुल सही।
क्योंकि आ, मैं तो मैं तो साइकोलॉजी का हूँ, साइकोलॉजिस्ट हूँ, वो साइकोलॉजी का पीएचडी हूँ, तो आ, इसलिए उसमें थोड़ा सा वो अलग चीज़ है। लेकिन मैं मानता हूँ ये आज हमारे जो प्राचीन जो साइंस है आयुर्वेद का है, है ना, आयुर्वेदिक लाइफ स्टाइल नेचुरल जो जीवन शैली की बात है, वो हम हर आदमी को फॉलो करना चाहिए, है ना।
फॉलो करना।
हाँ, मैं तो वही करता हूँ, मैं तो हमेशा ऐसा ही करता हूँ, है ना। इसलिए उससे ज़्यादा क्या हो, शरीर भी स्वस्थ रहे और हमारा जो जो एक्सरसाइज ये हमारा जो भी हम करेंगे, ये सारी की सारी चीज़ अम, क्या करूँगा कि ये सारी की सारी चीज हम चेतना के ऊपर करेंगे, हम शरीर के ऊपर नहीं जाएँगे, है ना। हमारे जो भी कोर्स है, जो ये ये जो सम्मोहन मैग्नेटिज्म मेस्मेरिज्म है, इसमें हम शरीर की ओर ध्यान नहीं देंगे, हम चेतना की ओर ध्यान देंगे, है ना, चेतना की ओर। जो हम आ, कोई आदमी को अच्छा लगे तो जैसे कि कोई का मन शांत है तो आदमी आराम से बैठता है, कहीं पर भी वो रह सकता है, घंटों रह सकता है।
ठीक है।
नहीं तो अगर एंजाइटी है तो वो एंजाइटी की वजह से उसके मन बेचैन रहता है, है ना। शरीर कितना भी स्वस्थ हो फिर भी वो बेचैनी रहता है वह, क्योंकि उसका चेतना वो अच्छी तरह से उस जिस हालात में होना चाहिए वो नहीं है, है ना।
हम्म हम्म।
मैं तो मानता हूँ 95% जो भी डिजीज है, रोग है, है ना, ये तो ये सब साइकोलॉजिकल होता है,
बिल्कुल सर।
है ना।
सही होता है बिल्कुल।
हाँ, मैंने सुना है वो काफी जो न्यूरोलॉजिस्ट नेपाल में भी है, काफी अच्छे अच्छे न्यूरोलॉजिस्ट, और विदेश में भी वो काफी है, बहुत सारे विद्वान हैं। आ, वो वो बोलते हैं कि आ, वो बी- जो बीमार लोग हैं, जो ऑपरेशन थिएटर के अंदर उनको ले जाया जाता है सर्जरी के लिए, तो जिस आदमी को होप है ना पहले से, हाँ नहीं मुझे कुछ नहीं होगा, मैं तो बस इसको तो जीत के ही आ जाऊँगा, है ना, तो ऐसे लोग ही बच पाते हैं, जिंदा लौटते हैं।
हम्म,
जो पहले से ही वो हैरेस है, वो पहले से ही नर्वस हैं, वो लोग कभी भी नहीं लौटते, जितने भी स्वस्थ हो। वो सर्जरी के, हाँ, वो दरमियान ही चले जाते हैं, है ना।
बिल्कुल सर।
तो हाँ हाँ, क्योंकि वो बॉडी का ऐसा कंडीशन बना देता है मस्तिष्क, ताकि वो जिंदा लौट सके।
माइंड स्ट्रांग रहता है वो।
इसलिए वो मस्तिष्क बहुत पावरफुल है। 95% तो साइकोलॉजिकल होता है, साइकोसोमैटिक होता है लोग लोग प्रॉब्लम।
बिल्कुल।
उसके बाद में ही वो जितना भी बा, बा, बच गया है वो थोड़ा सा होता है। जैसे कि वो मेरे मानना है जैसे कि डायबिटीज है, ब्लड प्रेशर है, वो स्ट्रेस की वजह से भी काफी लोगों के ऊपर होता है। फिफ्टी से ऊपर ही लोगों का, फिफ्टी परसेंट से ऊपर ही लोगों का आ, तो ये फिजिकल मैनिफेस्टेशन है, वो साइकोलॉजिकल इफेक्ट है, है ना। जैसा कि आ, कोई का स्ट्रेस लेवल है ज़्यादा है और क्रिटिसिज्म करते हैं दूसरों को, बुराइयाँ करते हैं, उन दूसरों को क्रिटिसाइज करते रहते हैं, ऐसे लोगों के जो आ, एक ने, नेगेटिव एनर्जी फील्ड सालों सालों से बनता आता है, है ना, बन जाता है शरीर के अंदर, तो वो क्या है फिजिकल लेवल पे भी मैनिफेस्ट हो सकता है, फिजिकल लेवल पे भी आ सकता है। वो डायबिटीज की वजह रूप में, हाइपरटेंशन की रूप में, जो blood pressure, high blood pressure के रूप में, और काफी और दूसरे रोग के रूप में आ सकता है, है ना।
बिल्कुल सर।
हाँ, इसलिए साइकोलॉजी का बहुत बड़ा रोल है हमारे पूरा ये रोग से जो प्रणाली है उसमें, है ना। तो और दूसरा जो है आयुर्वेदिक में मैं, मैं बात कर रहा था, हम आगे बढ़ेंगे, स्लाइड में मैं ओपन करूँगा।
है ना। ऐसा कि आ, ये आयुर्वेदिक का एक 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 जड़ी है, अम, पता नहीं उसका नाम तो मुझे मालूम नहीं है। जब मैं अम, बद्रीनाथ से बद्रीनाथ के ऊपर हिमालय में, अ, हाँ मैं यात्रा कर रहा था, अ, हम एक हाँ एक एक योगी जी थे, अ, उनको मिलने के लिए जा रहा था मैं, और काफी बर्फ अम, बर्फीला पहाड़ भी था।
हम्म,
तो उसमें अ, देख पा रहे हैं ना ये
जी।
हाँ मैं तो देख जी।
स्लाइड आ रहा है कि नहीं आ रहा है?
जी आ रहा है।
जी जी, नहीं तो मोबाइल को ऐसा कर देना, कोई बात नहीं, ऐसा रोटेट कर दे तो थोड़ा सा बड़ा दिखता है मुझे लगता है। ऑटो रोटेट भी कराइए, ठीक है, हाँ ठीक है।
हम्म,
बड़ा बड़ा दिखा कि नहीं दिखा?
जी दिख रहा है।
हाँ दिखा।
जी। अब म- अब ये जो स्टार्टिंग में या, ए, थोड़ा सा इंग्लिश का इंग्लिश में है क्योंकि ये थ्योरेटिकल बैकग्राउंड है, थ्योरी है, इसलिए थ्योरी इंग्लिश में है, उसके घबराने की जरूरत नहीं, आगे सब हिंदी में ही होगा।
हम्म
अम, अभिषेक जी, है ना?
हम्म हम्म,
आ, तो आ, आगे वाला जो है हम उसमें जाएंगे, इंग्लिश में भी जाएंगे, लेकिन थोड़ा मैं ए- एक एक म, बात कर रहा था कि मैं वो बद्रीनाथ के ऊपर जा रहा था, है ना।
जी जी। हम्म हम्म, जी।
तो वहां पर क्या हुआ कि ऊपर की ओर मैं आ, हम म- मैं और मेरे एक एक दोस्त थे, चल रहे थे, तो ठंड बहुत था, है ना, क्योंकि बर्फीले पहाड़ है, ठंड बहुत था।
जी।
तो हमें रास्ते में एक अ, योगी जी मिले हमें, अ, उनके पास कोई परिचय नहीं था, तो परिचय नहीं था कि अब हम आगे उन उनसे बात करते रहे, वो अ, भी उ- उसी रास्ते से गुजर रहे थे, कहीं दूसरी ओर जा रहे थे, हम दूसरी ओर जा रहे थे हिमालय की यात्रा।
हम्म हम्म,
तो वहां पर अ, ठंड काफी था। तो अ, नहीं आप लोगों को बहुत ठंड लग रहा है जैसे लग रहा है हमें, तो म, मैं आपको थोड़ा सा एक अ, जड़ी दिखा देता हूँ, तो उसके वो पत्ते ले लेना, सिर्फ एक एक या दो पत्ते ही लेना, उससे ज्यादा नहीं लेना, ऐसा बोले थे। आ, वो पत्ते मुझे मालूम है अभी भी, अभी आ, जो शायद वो ये नीचे नहीं मिलता है, वो हिमालय में ही मिलता है। और उसके जो पत्ते में, आ, तो आ, उसका फोटो भी मेरे पास है, वो मैंने खींच के रखा हूँ।
आ, वो पत्ते थोड़ा सा आ, वो जो जो तुलसी नहीं, वो जैसा पुदीना पत्ता जैसा ही था, लेकिन उसका थोड़ा सा डिफरेंट था, पुदीने के पत्ते जैसा ही था। आ, उसको आ, एक या दो पत्ते ही लेना है ऐसा बोला। आ, उन्होंने दिखाया है, मैंने पूछा कि, मैंने कहा कि आप नहीं ये तो पॉइजनस हो सकता है, है ना। तो मैंने पूछा नहीं मैं, मैं खा के दिखा देता हूँ। तो उन्होंने पहले खा लिया, तो फिर हम हमने भी वो खा लिया, एक पत्ते या दो पत्ते खा लिया मैंने। और खाने के बाद में ऐसा लगा कि इतना छोटा छोटा पत्ता क्या खाने से क्या होगा। उन्होंने बताया कि ये ठंड खत्म कर देगा आपको, आपके शरीर में जो है वो ठंड लगेगा ही नहीं, ऐसा बोला था उन्होंने,
अच्छा अच्छा।
लगेगा ही नहीं बोला था। उसके बाद में आगे बढ़ा, लगेगा ही नहीं तो ये कुछ मिनट के बाद मैंने सोचा कि एक दो पत्ते से क्या होगा, और भी ले लेंगे, है ना। आठ दस पत्ते उसको पूरा निकाल के, हाँ दस बारह पत्ते पंद्रह पत्ते खा लिया मैंने, है ना। और अ, हमारे दोस्त ने भी आठ दस पत्ते खा लिए। तो उन्होंने बोला था नहीं नहीं ये तो ज़्यादा हो जाएगा आपको, ऐसा बोला था। लेकिन उतना छोटा सा पत्ता से क्या होगा, वो खा लेंगे, कोई बात नहीं पड़ेगा, वो डाइजेस्ट कर लेंगे। तो उसके बाद में आधा घंटे एक घंटे के बाद में ऐसा हुआ कि शरीर में जलन शुरू हुआ, पूरा शरीर जलन में डूब गए। इतना जलन हुआ कि जलते जलते शरीर तो, और उसके बाद में वो बाहर की जो जैकेट है उसको उतार दिया मैंने, उतार के बैग में डाल दिया और चलते रहे चलते रहे और गर्म होता गया, है ना।
हम्म।
वो हम सैंडो पे आ गए,
हम्म।
है ना, सब कपड़े उतार दिए, सैंडो पे आ गए। धीरे धीरे वो आगे बढ़ते, वो अपने रास्ते चले गए, हम आगे बढ़े। तो इतना जलन हुआ कि आप वो आप मैं मैं उसको बयान ही नहीं कर सकता, कल्पना नहीं कर सकता। तो कपड़े तो शरीर में हम रख ही नहीं सकते, मानो ऐसा लगता है कि वो शरीर का पूरा का पूरा उतार के फेंक दे,
हम्म।
इतना डेंजरस है, क्योंकि वो ज्यादा हो गया ना डोज।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ ज्यादा हो गया तो अब उससे आगे बढ़े हम उतने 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 वो बर्फीले एरिया में कहीं पर भी हमने कपड़ा पहने ही नहीं ऊपर, है ना। तो और भी जलन, जितना हवा चलता था उतना अच्छा फील होता था, है ना। ऐसा लगा कि वो हम शरीर के भीतर वो ठंड घुस सकता है ना, ठंड लग सकता है, है ना, कफ बढ़ सकता है, ऐसा हो सकता है ना।
हम्म। हम्म हम्म।
इसलिए ऐसा लगा, लेकिन हुआ नहीं। लेकिन आगे बढ़े और जाके हम वो उनके पास मिले और वो कुटिया में रहे और कुछ एक दो दिन रहे। वहां पर भी कुछ भी हमने रात भर भी कुछ उड़ा भी नहीं अपने सर के ऊपर,
हम्म हम्म।
और आगे बढ़े और उसके बाद में फिर वापस आ जाए, आ, आ गए।
हम्म
हम बद्रीनाथ में, बद्रीनाथ में आ गए।
हम्म, जी।
बद्रीनाथ में एक उसमें रुके और एक, एक, एक रेन बसेरा, रेन बसेरा।
हम्म हम्म।
तो उसमें भी हम सो गए रात भर, नहीं शरीर जलता रहा, जलता रहा, इतना पीड़ा हुआ, कितना पीड़ा हुआ आप मैं बता ही नहीं सकता। वो, वो मेरा दोस्त को भी, मुझे भी। और एक दो दिन रहे, हमारा यात्रा था कम से कम एक दो महीने का, लेकिन वो कर ही नहीं पाए यात्रा।
हम्म
तो इतना जलन हुआ, इतना जलन हुआ, वो लगा कि अब ठीक है उनसे मिल गए हम, अब दूसरी यात्रा कैंसिल करके हम वापस चले जाएंगे नेपाल। फिर हम वहां से वो, वो सिर्फ पंद्रह दिन ही बीते होंगे, फिर उसके बाद में टोटल फिर हम वापस आ जा आ, आ, आ गए।
हम्म,
फिर वो भी रास्ते में भी वो जलता रहा शरीर, इतना गर्मी हुआ, इतना गर्मी हुआ, इतना बात ही नहीं। यहाँ आने के बाद भी एक महीने तक वो शरीर जलता रहा,
अच्छा।
है ना। इतना डेंजरस होता है वो छोटी सी पत्ती। शुक्ला जी,
जी।
आ, आप कभी भी हिमालय की यात्रा करेंगे तो उसी जड़ी को सहारा लेना पड़ेगा। एक या दो, दो या तीन पत्ते ले, ले लेंगे अपने जेब में, या उसको चबा के ले लेंगे, तो आपकी वो पूरी यात्रा ये महीनों तक कहीं पर भी आप ठंड का एक, एक एहसास भी नहीं हो पाएगा। एक ठंडे का तो ठंडे का तो बहुत दूर की बात है, आपको एहसास ही नहीं लगेगा कि आप वहां हिमालय में चल रहे हैं, है ना।
जब भी जाएंगे सर तो उसका पत्ती का फोटो भेज दीजिएगा।
हाँ, इतना इतना पावरफुल है। अभी उसका मैं, मैं मुझे मालूम, नाम मालूम नहीं है, है ना। ऐसा नहीं है कि मैंने कहीं पर भी वो पढ़ा भी नहीं हूँ, किसी भी पुस्तक में उसके जिक्र किया भी नहीं है, ऐसा लगता है मुझे, जहां तक मेरी नॉलेज है, क्योंकि मैं थोड़ा सा आयुर्वेद का स्टडी भी बहुत करता हूँ। तो आ, तो ऐसा होता है आयुर्वेद में, ऐसा है, ऐसा ऐसी जड़ी भी हिमालय में है। वो मेरे मैंने ही यूज किया हूँ, वो जो मेरे अनुभूत है, इसलिए मैं बता रहा
हाँ।
हूँ। तो ऐसा होता है, ऐसा नहीं है कि काम नहीं करता, लेकिन अगर वो फ्रेश यूज करें तो काम करता है, है ना। आ, तो यात्रा वो साधक के लिए या कहीं पर भी यात्रा में जाएं तो आपको ठंड भी उसको आपको थोड़ा तकलीफ दे सकता है, है ना, है, ऐसा ऐसा हो सकता है। तो उसके कुछ भी नहीं हुआ, कुछ भी जरा सा भी, इतना वो है। तो अब हमारे ये थोड़ा सा वो कट होने वाला भी वो फोर्टी मिनट्स का ही था, आ, फिर दोबारा ज्वाइन करना पड़ेगा एक बार, ठीक है।
ठीक।
हाँ, इसी लिंक पे फिर से क्लिक कर दें, हो जाएगा।
इसी लिंक को देखो।
व्हाट्सएप पे लिंक पे फिर से क्लिक कर दें।